नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और punjab university Chandigarh की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं, जिसका सभी को इंतज़ार था। जितने भी रीपियर के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम जनवरी में होंगे, क्योंकि उनके एग्ज़ाम सितंबर में कंडक्ट नहीं करवाए गए थे। तो अभी तक यूनिवर्सिटी ने कोई भी डिसीज़न नहीं लिया था। कभी उनको बोला गया था कि आपके एग्ज़ाम दिसंबर में होंगे, कभी उनको बोला गया था कि आपके एग्ज़ाम फरवरी में होंगे, लेकिन अब जो है फाइनल डिसीज़न हो चुका है, आपके एग्ज़ाम जनवरी में होंगे। और मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूँ, आपका रोल नंबर कब आएगा, डेट शीट कब आएगी, किस प्रकार से आपके ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, इसमें पूरी अपडेट लिखी गई है। और ये फाइनल डिसीजन हो चुका है, आपके एग्ज़ाम जनवरी में होंगे। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली अपडेट किया जाता है। तो मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये है आज की अपडेट, जिसमें लिखा है कि पंजाब यूनिवर्सिटी ने निर्णय ले लिया है कि 15 जनवरी से जितने भी रीपेयर के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, जिसका सभी को इंतज़ार था, वो टाइम आ चुका है कि आपके एग्ज़ाम 15 जनवरी से कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो सबसे पहले अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं, तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूं। इसमें आपके एग्जाम का पूरा शेड्यूल बताया गया है कि आपके रोल नंबर कब आएंगे, डेट शीट कब आएगी, आपके एग्जाम कब से कब तक चलेंगे। यहाँ पे देखिए इन्होंने लिखा है कि पंजाब विश्वविद्यालय ने आखिरकार रीपीयर के जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाने का निर्णय ले लिया है और 15 जनवरी से 31 जनवरी तक 31 जनवरी तक आपकी जो परीक्षाएँ हैं वो आयोजित करवाई जाएंगी। और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा है कि फॉर्म भरने से लेकर परिणाम जारी करने तक का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया है कि आपके फॉर्म कब भरवाए जाएंगे, जो परीक्षा फॉर्म है, और आपका जो परिणाम है वो कब जारी किया जाएगा, सब इसमें बताया गया है, पूरा शेड्यूल है जा, जारी कर दिया है। यहाँ पे देखिए इन्होंने लिखा है कि इसका लाभ BSc honours, BSc old student और साथ ही साथ सीबीसीएस प्रणाली के विद्यार्थियों को सभी को मिलेगा इसका लाभ। और यहाँ पे लिखा है कि पंजाब विश्वविद्यालय ने जारी किए गए जो शेड्यूल है उसमें विद्यार्थियों से कहा है कि अपना परीक्षा फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो 24 दिसंबर है। तो आप 24 दिसंबर तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं, जिनको भी रीपियर के एग्ज़ाम देने हैं punjab university Chandigarh के। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। और 30 दिसंबर तक आपका ये डाटा जो है आपके विभागों से ले लिया जाएगा कि किन किन स्टूडेंट ने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया है, सिर्फ उन्हीं का रोल नंबर जारी किया जाएगा। और उसके बाद 5 जनवरी से आपके जो एग्ज़ाम है उसकी डेट शीट जारी कर दी जाएगी। 5 जनवरी को आपकी डेट शीट जारी कर दी जाएगी और 6 जनवरी से 12 जनवरी तक विद्यार्थियों को परीक्षा नियंत्रक कार्यालय से रोल नंबर जारी किए जाएंगे। ठीक है, तो 6 जनवरी से आप अपना रोल नंबर 12 जनवरी तक ले सकते हैं, जो आपका कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन का ऑफिस है वहाँ से, ठीक है। उसके बाद 15 जनवरी से 31 जनवरी तक आपकी जो परीक्षाएं हैं वो आयोजित करवाई जाएंगी। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, इसमें पूरा शेड्यूल दिखा दिया है इन्होंने कि आपके जो रोल नंबर है वो कब आएंगे, डेट शीट कब आएगी, ठीक है। तो इस वीडियो को शेयर करिए और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा है कि 21 फरवरी तक टेंटेटिव परिणाम जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। आपका 21 फरवरी तक जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा है कि मालूम हो कि यह परीक्षा काफ़ी समय से जो है लंबित चल रही थी। आप सभी को पता है, आपको बार बार लारे लगाए जा रहे थे कि आपके एग्ज़ाम कभी दिसंबर में कभी फरवरी में, लेकिन अब फाइनल डिसीजन हो चुका है। लॉकडाउन के कारण ये डिसीजन नहीं हो पा रहा था, तो पंजाब यूनिवर्सिटी ने अब पूरा खाका तैयार कर लिया है, पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है। तो इसको लेकर जितने भी विद्यार्थी हैं उनके चेहरे पर खुशी आ चुकी है, क्योंकि उनके एग्ज़ाम अब जनवरी से कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, इसमें पूरी जो शेड्यूल है वो बताया गया है पूरा। तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर देना ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको डेली अपडेट किया जाता है। धन्यवाद, जय हिंद।